तो दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताूंगा कि हमारा speaker में कौन सा point positive होता है और कौन सा point negative होता है जैसे कि देख सकते हो यह मेरे पास 4 inch का speaker है और यह देख लिजे इसमें 2 point दिया जाता है हमारा connection करने के लिए तो यह दोनों में से एक positive होता है और एक negative होता है तो बहुत सारे speaker की पीछे में इसका positive negative लिखा हुआ होता है जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर हमारा minus लिखा हुआ है यानि कि यह हमारा negative है और यहाँ पर हमारा plus लिखा हुआ है तो यह हमारा positive है अगर कोई speaker में यह positive negative नहीं लिखा हुआ होता है तो उसको के से चेक करना है अभी मैं आपको बता दता हूँ बहुत ही आसान सा ट्रीक है तो सबसे पहले आपको यह speaker को इसी प्रकार से आपको नीचे में रखना है देख लिजे मैंने यहां पर इसको रख दिया हूँ और इसके बाद आपको यह 3.7 बोल्ड की lithium-ion बैटरी चाहिए जैसे कि आप लोग मेरे हाथ में देख रहे हैं अगर आपके पास यह वाला बैटरी नहीं है तो आप 4 बोल्ड की lead acid बैटरी को भी ले सकते हो अगर आपके पास कोई भी बैटरी नहीं है तो आप mobile charger को लिजे उसमें जो दो वायर होता है positive negative उसको काट के अलग कर लिजे और वो दोनो वायर का इस्तमल कीजे क्योंकि हमें यहां पर 5 बोल्ड की power supply चाहिए तो देख लिजे यह जो हमारा red color की wire है यह हमारा बैटरी का positive है और यह yellow color की wire हमारा बैटरी का negative है तो यहां पर इस बैटरी की दोनो वायर की माध्यम से हम यह speaker की positive negative को आसान से जान पाएंगे तो देख लिजे आपको बैटरी की दोनो वायर को speaker की दो पंड में लगा लेना है कोई भी tension मत लिजे कुछ भी नहीं होगा आप कहीं से भी लगा लिजे उल्टा करके लगाएं सिधा करके लगाएं जैसे लगाना है वे से लगा लिजे आपको पता चल जाएगा speaker की positive कोन सा है नेगेटिव कोन सा है तो यहां पर मैंने इसी प्रकार से लगा रहा हूँ तो देखे दोस्तों यह जो हमारा speaker की परदा है यह जो black color की दिख रहा है यह हमारा battery को इस प्रकार से लगाने से यह परदा हमारा उपर की और उठ रहा है आप लोग देख सकते हो यह हमारा परदा उपर की और उठ रहा यानि कि यहां पर हम बैटरी का पॉजिटिव नहीं देखकर यहां पर हमारा नेगेटिव देना चाहिए और यहां पर हम बैटरी का नेगेटिव दे रहे हैं तो हमें यहां पर बैटरी का पॉजिटिव देना चाहिए हम यहाँ पर उल्टा कनेक्शन कर लिए हैं इसलिए यह परदा उपर के ओर उठ रहा है तो सिधा कर लेते हैं देख लीजे यहाँ पर हम बैटरी का नेगेटिव देंगे और यहाँ पर हम बैटरी का पोजिटिव देंगे तो चलिए मैंने यहां पर इस प्रकार से देता हूँ तो देख लीजे दोस्तों यह हमारा परदा नीचे के और हूरा है आप लोग देख सकते हो यह हमारा जो ब्लाक कलर की परदा है यह हमारा नीचे के और जा रहा है इस प्रकार से कनेक्शन करने के बाद तो दोस्तों speaker को इस प्रकार के रखने के बाद ब्याटरी को अगर आप इस प्रकार से connection करते हो और परदा अगर आपका नीचे जाता है तो ब्याटरी का connection के मुकाविक यह हमारा speaker का positive negative पता चल जाता है तो देख लिजे दोस्तों मैंने आपको बोला था कि यह yellow color की wire हमारा battery का negative है और यह red color की wire हमारा battery का positive है तो मैंने इसी प्रकार से लगा रहा हूँ तो यह वाला point हमारा speaker की negative होगा क्योंकि yellow color की वार negative है और यह वाला point हमारा speaker की positive होगा क्योंकि यह हमारा red color की वार यहां पर लगा हुआ है और red color की वायर हमारा बैटरी का positive है तो बैटरी का positive और negative के माध्यम से यानिकि बैटरी का positive और negative के अनुसार यह हमारा speaker की positive negative आप इस प्रकार से निकाल सकते हो तो दोस्तो यह point हमारा negative है और यह हमारा positive है इस प्रकार के हम बहुत ही आसानी से जान सकते हैं तो देख लिएँ दोस्तो में आपको जैसे बताया था उसी प्रकार से यहां पर भी हमारा लिखा गया है यह वाला point नेगेटिव है और यह हमारा positive है तो दोस्तो इस प्रकार से आप कोई भी speaker उफर सब उफर का पौजिटिव नेगेटिव को आसान से घूंड सकते हो बातरां.